Hello everyone, तो आज हम जल्दी से quick and easy cold coffee बनाएंगे Cold coffee किसको नहीं पसंद आती है और ये काफे में काफी expensive भी होती है तो चलिए देखते हैं कैसे इसे हम बहुत ही कम ingredients के साथ बहुत tasty और जल्दी कैसे बना सकते है So without wasting any time, let's get started Cold coffee बनाने के लिए सबसे पहले आप एक blending jar ले और उसमें मैंने एक कप के करीब थंडा दूद लिया है मैंने दूद को उबाल के fridge में लग दिया था आप normal temperature में रखा हुआ भी दूद ले सकते हैं पर थंडा दूद से coffee बहुत थिक और फ्रॉदी बनती है उसके बाद मैं आड़ कर रही हूँ half teaspoon coffee powder फिर हम इसमें cocoa powder डालेंगे एक teaspoon ये बिल्कुल optional है पर इससे taste बहुत अच्छा आता है उसके बाद इसमें जाय का चार टेबल स्पून चीनी और लास में कुछ ice cubes आप चीनी को अपने हिसाब से adjust कर सकते हैं कि आप कितना मीठा या bitter coffee पसंद करते हैं तो अब आप blending jar का धकन अच्छे से लगा कर उसे अच्छे से blend कर लें तो अब coffee अच्छे से blend हो चुकी है अब हम धकन खोल के देखते हैं आप देख सकते हैं कितनी frothy और ठिक लग रही है हमारी coffee बिल्कुल ऐसी coffee चाहिए हमें तो अब हमारा cold coffee ready हो गया है तो हम एक serving glass या coffee mug लेंगे काज का glass यूज़ करें और ये जो Hershey का चोकलेट सिरफ आता है उसे अंदर के तरफ अच्छे से coat कर लेंगे बिल्कुल ऐसे और कुछ नीचे में भी डाल देंगे इससे coffee देखने में भी बहुत अच्छी लगती है और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है और फिर जो blended coffee है उसको डाल दे glass में आप चाहे तो इसमें इसके ऊपर एक स्कूप वैनिला आइसक्रीम भी डाल सकते हैं अब हम इसके ऊपर चोकलेट ग्रेट कर देंगे एक ग्रेटर के help से मैंने यहाँ पर dairy milk चोकलेट लिया है और ये अब हमारी एक तब मज़दार easy and super quick cold coffee तयार हो गई है तो आपने देखा इसे बनाना कितना आसान है तो जब भी आपको cold coffee पीने का मन हो तो आप इसे फटफट अपने घर पे बनाए और अपने guest को और खुद को serve कीजे अगर आपको मेरी मेहनत और मेरा वीडियो पसंद आया हो तो अपने friends और family के साथ खूप सारा like कीजे और सभी family friends और social media sites में धेर सारा share कीजे और मेरे channel को अगर आपने अब तक subscribe नहीं किया है तो जो नीचे red button देख रहे है जहां subscribe लिखा हुआ है तो बस वहाँ click कर दीजे पासी बनी हुई bell icon को भी साथ ही press कर दीजे इससे आपको मेरी सारी videos का notification सबसे पहले मिलेगा so thanks for watching and happy cooking कर दो कर दो कर दो